Hello Dear Students, Welcome to Top 10 Classes मैं सवरफ सेर और आज से हम आप लोगों के लिए क्लास 9th का मैथ का सब्जेक्ट स्टार्ट करने वाला हों तो क्लास 9th का मैथ सब्जेक्ट स्टार्ट करने से पहले हम उसके अंदर कुछ जो हमारे चैप्टर आते हैं हम उसके चैप्टर के बारे में अध्धन करेंगे तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि पहले पाठ का हमारा जो मैथ का पहला पाठ है वो हमारा पहला लेशन है संख्या पद्ध्यत संख्या पद्ध्यत क्या है इसके अंतरगत हम संख्याओं के बारे में इसके अंतरगत हम संख्याओं के बारे में जैसे परिमे संख्या, अपरिमे संख्या, प्राकृतिक संख्या, इन सब संख्याओं के बारे में अध्यन करेंगे और दूसरा हमारा है बावपद, पाठ लेशन टू हमारा है बावपद, इसके अंतरगत हम एक घास समीकरण, दो घास समीकरण, त्री घास समीकरण, जैसे पाठों से अध्धन करेंगे और तीस्वे चप्कर का नाम हमारा है दो चरों में रैखिक समीकरण, और पाठ्वे चप्कर का नाम है हमारा युकलीट के ज्वामित का परचे, और सिक्स पाठ है हमारा रेखाए और कोड, रेखाए और कोड के अंतरगत हम रेखाएं, रेखाएं और उनसे संबंधी कोडों क बारे में क्या करेंगे अध्यान करेंगे अब पार्ट लेसन सेवन हमारा है त्रिभूज त्रिभूज क्या है त्रिभूज जो तीन भुजाओं से मिलकर बनी हुई हो उसे क्या कहते हैं त्रिभूज कहते हैं और आठ्वाप लेसन हमारा है चतुर भूज चतुर भूज क्या ह जो चार भुजाओं से मिलकर बनी हुई है इससे पहले हमारा है त्रिभूज जो तीन भुजाओं से मिलकर बनी हुई है और लेसन एट्थ हमारा जो है वह हमारा चतुर भूज जो हमारी चार भुजाओं से मिलकर बनी हुई हो वह चतुर भूज कहलाती है और हम अपने लेसन एट्थ में चतुर्भूज के बारे में अध्यन करेंगे हमारा नाइन्थ लेसन है समांतर चतुर्भूज समांतर चतुर्भूज और त्रिभूज का छेत्रफल जो हमारा चैप्टर नाइंथ है उसके अंतरगत हम समांतर चतुरभूज समांतर चतुरभूज इससे पहले हम पढ़ेंगे खमारा चतुरभूज क्या है इससे क्या पहले क्या पढ़ेंगे बच्चो इससे पहले पढ़ेंगे खमारा समांतर चतुरभूज क्या है और उसके जस्ट बात हम पढ़ेंगे समांतर चतुरभूज और त्रिभूज जो हमारा समांतर त्रिभूज है समांतर चतुरभूज है और हमारा त्रिभूज है उसके अंतरगत उनका छेत्रफल क्या होता है इसके बारे में अध्यान करेंगे और हमारा लेशन नमबर टेम्थ आता है ब्रित ब्रित जो हमारे सरकल होता है उसके बारे में हम क्या करेंगे अध्यान करेंगे और हमारा इलेवन चेप्टर आता है रचनाय रचनाय जो आपका बहुत ही महात्वपूर है हम रचनाय के बारे लेसंस 11 में हम रचनाय के बारे में अध्वन करेंगे और हमारा लेसंस 12 है हीरोन सुत्र लेसं 13 हमारा है प्रिष्टीज 6 रफल और उनका आयतन के बारे में अध्वन करेंगे लेसं 14 हमारा है सांखिकी सांखिकी हमारा क्या होता है सांखिकी का सांखिकी वह साखा होती है और उनके वरगी करण के लिए करते हैं सांखिकी के अंतरगत हम प्राकृतिक विज्ञान समाजिक विज्ञान मानेवकी सरकार और वैपार के बारे में अध्यान करते हैं हमारा last chapter आता है parability क्या है हमारा विज्या संख्य प्राइक्ता है क्या है हमारा प्राइक्ता तो आज की class को यहीं पर खत्ब करते हैं और हम मिलते हैं आपसे next class में आपका लेकर संख्य पद्यत जो हमारा lessons 1 है हम आपको topic to topic आपका chapter to chapter आपको यहां पर available होती रहेंगी classes इसलिए आप top 10 classes को subscribe कर लीजिए और bell icon को दबा लीजिए जिससे हमारे आने वाली हर एक वीडियो का notification आपको समय समय पर मिलती रहे फिर मिलते हैं आपसे next वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत